To the PES तो अभी हम नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं, ठीक है? हमने पीछे कहाँ तक देखा था? हमने यहाँ तक कर दिया था फ़ारूक सियार तक, ठीक है? अब फ़ारूक सियार के बाद हम नेक्स्ट देख लेते हैं नेक्स्ट कौन सा रूलर आता है। तो उनके रफ़ी उदराज आया, ठीक है? तो रफ़ी उदराज की अगर हम बात करें तो वही फेबररी सेवनटीन हंड्रेड नाइनटीन से लेकर जून सेवनटीन हंड्रेड नाइनटीन तक, ठीक है? तो ये टाइम रहा रफ़ी उद दराज का। तो हम बोलेंगे कि ये भी शॉर्टेस्ट टाइम पीरियड के लिए ही रूलर बना, ये चार महीने में ही इसकी डेथ हो जाती है ड्यू टू the tuberculosis, ठीक है। फिर नेक्स्ट आता है रफ़ी उद दौला के बारे में। रफ़ी उद दौला की बात करें तो जुलाई से लेकर नवंबर तक रफ़ी उद दौला है नेक्स्ट रूलर। तो ये रूलर बनते हैं विद द टाइटल ऑफ हम बोलेंगे शाहजहां टू, ठीक है। तो फिर उन्होंने जो है बड़ा शॉर्टेस्ट रूल किया मुगल हिस्ट्री में, ठीक है। फिर हम नेक्स्ट देख लेते हैं हम मोहम्मद शाह रंगीला, ठीक है, सेवनटीन नाइनटीन से सेवनटीन फोर्टी एट तक। तो हम बोलेंगे ये मोहम्मद शाह रंगीला जो है ये भी with the help of the Sayyid brothers जो हैं उनकी हेल्प से जो है ये रूलर बनते हैं। आपने पीछे देखा होगा सैयद ब्रदर्स जो हैं वो क्या करते थे, वो रूलर वगैरह बनाते थे, फिर बाद में उसी रूलर को ही मार देते थे। अब जब मोहम्मद शाह रंगीला आए उनको पता चल गया कि मतलब सैयद ब्रदर की ये पॉलिसी है, वो क्या करते हैं सैयद ब्रदर यही रूलर्स वगैरह जो है वो बनाते हैं और फिर बाद में उन्हीं रूलर्स को जो है सैयद ब्रदर मार देते हैं। तो ये तो रूलर बन गया, ठीक है, लेकिन फिर बाद में मोहम्मद शाह रंगीला ने सैयद ब्रदर्स को ही मार दिया, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं कि आ, एक सेकेंड, अच्छा, तो फिर हम बात करते हैं मोहम्मद शाह जो इनका ओरिजिनल नाम क्या था, इनका ओरिजिनल नाम जो था वो था रोशन अख्तर, ठीक है। तो he was a great Kathak dancer, ठीक है। ये अपने लव यही प्लेजर लविंग एक्टिविटीज़ के लिए जो मोहम्मद शाह रंगीला जो है वो जाना जाता है। तो हम बात करते हैं इसको क्या बोलते हैं, इसको रंगीला भी बोलते हैं। फिर हम बात करते हैं with the help of the Nizam ul Mulk Chin Quli Khan Asaf Jah. तो निज़ाम उल मुल्क जो है, निज़ाम उल जो है वो टाइटल है, ठीक है, चिन कुलिक खान जो है उसका नाम है, और हम बोले असफ जाह जो है क्लैन है, ठीक है। तो उनके with the help of the Nizam ul Mulk Chin Quli Khan Asaf Jah, ठीक है, तो इसकी हेल्प से जो है मोहम्मद शाह रंगीला हम बोलेंगे इसने सैयद ब्रदर्स को रिमूव किया, ठीक है, तो उसको मार दिया सैयद ब्रदर्स को, ठीक है। तो अब ये देख सकते हो ड्यूरिंग हिज टाइम पीरियड, यही मोहम्मद शाह रंगीला के टाइम पीरियड पे हमें देखने को मिलता है कई सारी रीजनल स्टेट्स जो अपनी इंडिपेंडेंसी डिक्लेयर करती हैं। तो आपको पता है मोहम्मद शाह रंगीला जो है वो प्लेजर लविंग एक्टिविटीज़ में बिजी रहता था, ठीक है, मतलब कि मौज मौज मस्ती किस्म का आदमी था, ठीक है। तो बोलेंगे इसके टाइम पीरियड पे जो है ये इसने क्या किया, इसने आगे पीछे अपनी एडमिनिस्ट्रेशन पे ध्यान नहीं दिया या एंटरटेनमेंट में ही इंडल्ज रहा, जिसके कारण हम बोलेंगे कि कई सारी जो रीजनल स्टेट्स थी, ठीक है, उन्होंने अपनी इंडिपेंडेंसी जो है वो डिक्लेयर करना शुरू कर दी। जैसे कि आपको पता है हैदराबाद ने अपनी इंडिपेंडेंसी डिक्लेयर की, ठीक है, तो हैदराबाद जो है वो इंडिपेंडेंट डिक्लेयर होता है अंडर अंडर दी निज़ाम उल मुल्क चिन कुली खान असफ जाह, ठीक है। तो इसके अंडर जो है हैदराबाद जो है वो इंडिपेंडेंट बनता है। फिर अवध की बात करते हैं, अवध भी हमारा इंडिपेंडेंट बनता है अंडर दी सादत खान, ठीक है, बुरहान उल मुल्क, ठीक है। तो अवध जो है ये इंडिपेंडेंट बन जाता है हमारा, ठीक है। तो उसके जो अवध के जो थे हमारे वो ये थे, सब सादत खान बुरहान उल मुल्क, ठीक है। फिर बंगाल के जो मुर्शिद मुर्शिद कुली खान थे, ठीक है। तो बंगाल जो है इनके द्वारा जो है वो कंट्रोल किया जा रहा था, यही मुर्शिद कुली खान के द्वारा। तो हम बोलेंगे कि ये भी जो है बंगाल भी हमें जो है वो इंडिपेंडेंट जो है वो अमर्ज होता हुआ नजर आता है during the time period of the Muhammad Shah Rangila, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि कई सारे रीजनल किंगडम, रीजनल स्टेट्स जो है वो इंडिपेंडेंट नजर आ रही है। अब हैदराबाद के जो प्रोविंशियल गवर्नर जो है ये निज़ाम उल मुल्क चिन कुली खान और ये अवध के हो गए, ये बंगाल के हो गए, इन्होंने अपनी इंडिपेंडेंसी जो है वो डिक्लेयर करना शुरू कर दी। यही जो थे जब ग्रेट मुगल से, ठीक है, तब ये जो है ये उनके अंडर काम करते थे, ठीक है। तब ये इंडिपेंडेंस इन्होंने कभी शो करने की कोशिश नहीं की। इनको पता था कि सेंटर जो रूल है बड़ा ही स्ट्रांग है, ठीक है, सेंटर के खिलाफ हम नहीं जा सकते, ठीक है। तो इसलिए जब भी ऐसी कोशिश करने की क, क, कोशिश तो की ही नहीं ना, सोचा ही नहीं कभी ऐसा ग्रेट मुगल्स के आगे। अब जो लेटर मुगल्स है आपको पता है ये वीक मुगल्स हैं, तो इसलिए इन्होंने इस चीज़ का बेनिफिट, ऊपर से मोहम्मद शाह रंगीला आए, मोहम्मद शाह रंगीला जो है वो एंटरटेनमेंट की चीज़ों में ही बिजी रहे, उन्होंने अपने एडमिनिस्ट्रेशन को नहीं देखा, जिससे कि जो इनके जो रीजनल स्टेट्स थी, ठीक है, जो कि पहले कंट्रोल में हुआ करती थी, उन्होंने इस चीज़ का फ़ायदा उठाया मौके का और उन्होंने अपनी इंडिपेंडेंसी जो है वो डिक्लेयर करना शुरू कर दी, ठीक है। तो हैदराबाद ने अब इंडिपेंडेंसी डिक्लेयर कर दी कि अब हम इंडिपेंडेंटली रूल करेंगे, हमारे ऊपर जो है वो सेंटर का कोई रूल नहीं रहेगा, ठीक है। अवध ने भी अपने आप को इंडिपेंडेंसी डिक्लेयर कर दिया कि हमारे ऊपर सेंटर का रूल नहीं रहेगा। बंगाल ने भी बोल दिया अब इंडिपेंडेंट है, ठीक है, हमारे ऊपर सेंटर का रूल नहीं रहेगा, ठीक है, जो भी टैक्सी कलेक्शन करेंगे वो हमारे पास ही रहेंगी, ठीक है, कोई सेंटर तक नहीं जाएगी। तो अब ये देख सकते हो कि <clears throat> ये देख सकते हो कि अब क्या हुआ, यही वीक मुगल्स आए तो ये सब कुछ हमें जो है वो देखने को मिला, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो है वो देख लेते हैं, स्टार मार्क देख लेते हैं। ये देखो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन एक नोट देखते हैं। The weakness of the Mughal Empire was exposed when the Nadir Shah invaded India and defeated the Mughal army in the Battle of Karnal. ठीक है, तो आपको पता ही है कि यही देखा मुगल अंपायर जो है, ठीक है, उनकी वीकनेस जो है वो एक्सपोज होती ही नजर आती है। कब? जब नादिर शाह जो है उन्होंने इन्वेड किया इंडिया में, ठीक है, नादिर शाह जो है इन्वेड करते हैं इंडिया में और वो क्या करते हैं, यही देखा कि मुगल आर्मी थी, उसको डिफीट किया इन्होंने, यही लेटर मुगल जो हैं, ठीक है, तो लेटर मुगल्स को उन्होंने डिफीट किया नादिर शाह ने, ठीक है। और जिस बैटल में जो मतलब कि डिफीट किया गया वो बैटल का नाम था बैटल ऑफ कर्नल 1739 में हुई, ठीक है। तो यही देखा कि नादिर शाह जो है वो जीत जाते हैं और मुगल आर्मी जो डिफीट हो जाती है, ठीक है। और वो भी क्यों हुई? क्योंकि नादिर शाह को पता चल चुका था कि यहाँ पे वीक मुगल्स हैं, ठीक है, एक्सपोज हो चुका हुआ था कि यहाँ पे वीक मुगल्स हैं, ठीक है, वो ग्रेट मुगल्स नहीं है, तो इनको मैं आराम से हरा सकता हूँ। तो नादिर शाह ने इस चीज़ का जो है वो फ़ायदा उठाया मौके का और मुगल आर्मी को डिफीट किया, ठीक है, in the battle of Karnal जो कि 1739 में हुई। अब हम बात करते हैं कि अब नादिर शाह का क्या रीज़न रहा इन्वेजन करने का, ठीक है। ठीक है, तो फिर उसके बाद देखते हैं हम रीजंस क्या रहे इसके इन्वेजन के। अब नादिर शाह जो है, सबसे बड़ा क्वेश्चन खड़ा यही होता है कि नादिर शाह जो है उसने इन्वेड किया ही क्यों इंडिया में, क्या कारण बने जिसके कारण उसने यहाँ पे इन्वेजन किया। तो पहला कारण तो हम ये बोलेंगे कि मोहम्मद शाह रंगीला जो है उसने क्या किए थे, मोहम्मद शाह रंगीला ने अपना एम्बेसडर जो है वहाँ से विड्रॉ करवा लिया था, कहाँ से, ईरान से, या फिर आप बोलते हैं पर्शिया, पर्शिया ईरान एक ही बात है, ठीक है, ईरान को पर्शिया बोलते हैं।
तो वही देखा कि यहाँ पे बोला गया, पहला रीजन तो ये बोला गया Mohammad Shah Rangila suddenly withdrew his ambassador from the Persian court, ठीक है, and snapped all the diplomatic ties with the country. तो वही चीज़ मैंने बोली कि मोहम्मद शाह रंगीला ने क्या किया था, पहला रीजन ये बताया कि उसने क्या किया, अपने एम्बेसडर को जो है वहाँ से बुला लिया पर्शिया कोर्ट से, यानी कि ईरान से बुला लिया, ठीक है। तो ये चीज़ जो है नादिर शाह को जो है वो पसंद नहीं आई, ठीक है। तो क्योंकि उसने वो इसलिए मोहम्मद शाह रंगीला ने अपने पर्शिया कोर्ट से जो है वो एम्बेसडर को बुला लिया, क्योंकि वो डिप्लोमेटिक टाइज जो भी बने हुए थे ईरान के साथ वो ख़त्म करना चाहता था, ठीक है। कुछ उनमें कुछ डिफरेंसेस आ गए होंगे जिसके कारण मोहम्मद शाह रंगीला ने उनके साथ टाइज वगैरह जो है ख़त्म करने की बात की और अपने एम्बेसडर को वापस बुला लिया, ठीक है। तो इसलिए अब नादिर शाह को ये चीज़ जो है वो पसंद नहीं आई, ठीक है। तभी नादिर शाह ने जो है वो इन्वेड किया इंडिया में। पहला रीज़न तो आ गया ये। दूसरा रीजन क्या बनता है जिसके कारण नादिर शाह जो है उसने इन्वेड किया इंडिया में, यही Mohammad Shah also gave the shelter to the Afghan nobles who were the enemies of the Nadir Shah. तो हम ये बोलेंगे कि मोहम्मद शाह रंगीला ने क्या किया, जो नादिर शाह के हम बोलेंगे कि एनिमीज थे, दुश्मन थे, ठीक है। एनिमीज कौन थे नादिर शाह के? अफगान नोबल्स। तो उनको इसने पनाह दी, उसने उसको, उसको उन्होंने क्या, इसने क्या किया, शेल्टर दिया। किसने? मोहम्मद शाह रंगीला ने। तो फिर से बोलता है मोहम्मद शाह रंगीला ने क्या किया, शेल्टर दिया, ठीक है, रहने की जगह दी अफगान नोबल्स को, ठीक है। तो जो कि दुश्मन थे किसके? नादिर शाह के। नादिर शाह को ये बात पसंद नहीं आई, तभी उसने यहाँ पे इंडिया में इन्वेड किया मोहम्मद शाह रंगीला के खिलाफ। तो फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट रीजन क्या बनता है जिसके कारण जो है यहाँ पे इन्वेजन किया जाता है इसका नादिर शाह का। तीसरा रीजन ये बनता है कि Nizam ul Mulk and the Saadat Khan sent special message to the Nadir Shah inviting him to invade India. यहाँ पे बोले निज़ाम उल मुल्क जो आपको मैंने पीछे अभी बताया कि जो निज़ाम उल मुल्क जो हैदराबाद का जो है प्रोविंशियल गवर्नर, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कि सादत खान भी देख लो, ठीक है, वो भी प्रोविंस का गवर्नर आया अवध का, ठीक है। तो फिर हम बात करते हैं कि ये हैदराबाद का और ये हम बोलेंगे कि अवध का, ठीक है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है बुलाया इसको क्योंकि इनकी खुंदक थी किसके साथ, यही इसके साथ मोहम्मद शाह रंगीला के साथ, ठीक है। तो इसलिए इन्होंने क्या किया, ये चाहते थे कि हम इंडिपेंडेंसी अपनी डिक्लेयर करें, हम इसके अंडर जो है वो नहीं रहना चाहते, हम अपनी इंडिपेंडेंट स्टेट बनाएंगे, ठीक है, जिसपे हमारा अपना खुद का ही रूल होगा, ठीक है। ये हम पे जो है वो रूल नहीं करेंगे मोहम्मद शाह रंगीला वगैरह वीक रूलर्स जो हैं लेटर मुगल्स हैं। तो इसलिए इन्होंने क्या किया, सादत खान और इसने निज़ाम उल मुल्क ने एक स्पेशल मैसेज भेजा नादिर शाह को कि आप यहाँ पे आओ, इंडिया में इन्वेड करो, ठीक है। तो ये भी रीज़न बन सकता है इसके कारण जो हम बोल सकते हैं कि ये इसने नादिर शाह ने इंडिया में जो है इन्वेड किया, ठीक है। तब हम देखते हैं कि अब इम्पैक्ट क्या रहा इन्वेजन का। अब नादिर शाह ने यहाँ पे इन्वेजन तो किया, ठीक है, इसका इम्पैक्ट क्या देखने को मिला। अब इम्पैक्ट की अगर हम बात करें तो इम्पैक्ट की अगर हम बात करें तो इम्पैक्ट में हम यही चीज़ बोलेंगे कि पहला तो ये देखने को मिला कि नादिर शाह ने जब इंडिया में इन्वेड किया तो नादिर शाह ने क्या किया, कैप्चर किया किसको, जलालाबाद को, पेशावर को, और भी कई सारे पार्ट्स है लाहौर के जिसको नादिर शाह ने जो है वो कैप्चर किया, पहली बात। दूसरा क्या इंपैक्ट हुआ नादिर शाह के आने से, यही Mughal empire were forced to pay a war indemnity of 25 crore, यानी कि मुगल अंपायर को जो एक बहुत ही बड़ा जुर्माना देना पड़ा नादिर शाह को, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है नादिर शाह ने मुगल अंपायर को ये बोला कि मुगल अंपायर ने क्या किया, उनको जो है अफगान नोबल जो है उनको जो है एक पनाह दी, ठीक है। अफगान नोबल जो है उनको जो है यहाँ पे शेल्टर दी। पहला तो ये सबसे बड़ी गलती की मुगल अंपायर ने किसके अकॉर्डिंग, नादिर शाह के अकॉर्डिंग। दूसरी नादिर शाह ने मुगल अंपायर को ये बोला कि आपने क्या किया, आपने जो पीछे ये जो डिप्लोमेटिक टाइज वगैरह जो भी थे हम ईरान के साथ, पर्शिया के साथ, वो आपने तोड़े, ठीक है, आपने अपने एम्बेसडर को जो है वापस बुला लिया, ठीक है। ये भी एक जिसके कारण आपको ह्यूज इंडेमनिटी जो है वो देनी पड़ेगी, जुर्माना जो है वो देना पड़ेगा। तो इसलिए मुगल अंपायर को जो है फोर्स किया गया कि वो पे करे एक ह्यूज वॉर इंडेमनिटी, कितना, 25 करोड़ का, ठीक है। तो ये भी दूसरा कारण हुआ इम्पैक्ट ऑफ इन्वेजन का कि नादिर शाह यहाँ आया तो ये देखने को मिला। फिर तीसरा में क्या देखने को मिला, यही ही also took away the peacock throne and Kohinoor diamond, जो यहाँ पे पीकॉक थ्रोन था, ठीक है, वो भी इसे लेके जो है चला गया, ठीक है। और कोहिनूर डायमंड जो था हमारे इंडिया का वो भी यहाँ से जो है लेकर वो चला गया। तो अब ये देख सकते हो, अब एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देख लो, ठीक है, स्टार मार्क बनाया हुआ मैंने, ठीक है। जो मैं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बोलता हूँ ना, ये आपको कुछ एक्स्ट्रा होती है, ठीक है, ये आपके पीछे प्रीवियस एग्जाम्स में आई हुई है, ठीक है, तभी मैंने नोट्स में जो ऐड की हुई है, ठीक है। तो इसलिए जो मैं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बोलता हूँ, स्टार मार्क बोलता हूँ, इसको नोट डाउन कर लिया करो, ठीक है, पीछे प्रीवियस एग्जाम में आया होता है। फिर हम बात करें अहमद शाह अब्दाली जो है, ठीक है, also the first time invaded India during the rule of the Mohammad Shah. तो हम बात करें अहमद शाह अब्दाली जो है, ठीक है, इसने पहली बार जो इंडिया में इन्वेड किया था किसके टाइम पीरियड के, मोहम्मद शाह रंगीला के टाइम पीरियड के दौरान, ठीक है। तो ये रहा हमारा ये, ठीक है। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट आता हमारा अहमद शाह के बारे में, ठीक है। इसका रूल रहा 1748 से लेकर 1754 तक, ठीक है, इसको देख, ठीक है। तो फिर हम यही बोलेंगे अहमद ये जो हमारा अहमद शाह है, ठीक है, तो इनकी बात करें अगर तो Ahmad Shah Abdali invaded Delhi many time, he captured Punjab along with the Multan, ठीक है। तो समझ आ रहा है आपको क्या लिखा हुआ है, यही अहमद शाह अब्दाली जो है इन्होंने दिल्ली में कई बार जो है वो इन्वेड किया और इन्होंने पंजाब को भी कैप्चर किया, मुल्तान में भी कैप्चर किया। तो फिर हम बात करते हैं it is believed that his wazir Imad ul Mulk जो है, ठीक है, ऐसा माना जाता है कि इनके जो वजीर इमाद उल मुल्क है उन्होंने क्या किया, उन्होंने ब्लाइंड कर दिया था इसको, ठीक है, यही अहमद शाह को, ठीक है, फिर बाद में जो है इसको मार दिया गया था, ठीक है। तो हम ये बोलेंगे इसके वजीर ने ही इसको मार दिया, इसको अंधा करके, ठीक है। तो फिर हम बात करते हैं कि आलमगीर टू की बात करते हैं। आलमगीर टू नेक्स्ट रूलर आते हैं, वीक रूलर, ठीक है, 1754 से 1759। इनका ओरिजिनल नाम जो है क्या है, अजीजुद्दीन, ठीक है। इनके टाइम पीरियड के दौरान ब्रिटिश आर्मी जो थी हमारी under the command of Lord Clive, ठीक है, तो यही लॉर्ड क्लाइव ने जो है वो डिफीट किया, यही नवाब जो है बंगाल, किसका नाम है, सिराज उद दौला, ठीक है। तो यही सिराज उद दौला को जो है लॉर्ड क्लाइव के द्वारा वो डिफीट किया जाता है in the battle of the Plassey 1757 में होती है। फिर हम बात करते हैं इसको भी जो है वो ब्लाइंड कर दिया जाता है अपने इन्हीं के वजीर के द्वारा, जिसका नाम इमाद उल मुल्क, और फिर वही इमाद उल मुल्क इसको भी जो है वो मार देता है, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट रूलर आते हैं शाह आलम टू। शाह आलम टू जो है 1759 से 1806 तक, ठीक है, लॉन्गेस्ट रूलर रहे हमारे मुगल लेटर मुगल्स में। इनका ओरिजिनल नाम जो था अली गोहार था। इनके टाइम पीरियड के दौरान हम बोलेंगे मराठा फोर्सेज जो थे, ठीक है, तो मराठा फोर्सेज के टाइम के टाइम पीरियड के दौरान जो मराठा फोर्सेज डिफीट होती है बाय the Ahmad Shah Abdali के द्वारा in the third battle of Panipat.
ठीक है, तो हम यही बोलेंगे कि शाह आलम टू, फिर से मैं बोलता हूँ शाह आलम टू जो है लॉन्गेस्ट रूलर रहे लेटर मुगल्स में, ठीक है। इन्होंने ज़्यादा देर तक जो है वो आ, मतलब कि रूल किया है सेवनटीन फिफ्टी नाइन से एटीन हंड्रेड सिक्स, तो लॉन्गेस्ट टाइम पीरियड तक इन्होंने रूल किया। इसका ओरिजिनल नाम जो था शाह आलम टू का वो क्या था, अली गोहार था। तो शाह आलम टू के ही टाइम पीरियड के दौरान मराठा फोर्सेस जो है वो हारी जाती, डिफीट होती, किसके द्वारा, अहमद शाह अब्दाली के द्वारा, ठीक है। अहमद शाह अब्दाली मराठा फोर्सेस को हराता है in the third battle of Panipat जो कि 1761 में हुई, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कि देखो अब आगे बात थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, तो आपको पता चल गया थर्ड बैटल ऑफ पानीपत किसके बीच में हुई थी, अहमद शाह अब्दाली और मराठा फोर्सेस के बीच में, ठीक है। तो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत किसके बीच में हुई है, वो 1526 में हुई थी, बाबर ने डिफीट किया था इब्राहिम लोदी में, इब्राहिम लोदी को, ठीक है। ये आप पढ़ोगे जब मेडिवल हिस्ट्री हम पढ़ते हैं, ठीक है। मेडिवल हिस्ट्री जब हम पढ़ेंगे तब हम डिटेल में देखेंगे फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत कैसे हुई थी। तो फिर हम बात करते हैं, फिर होती है हमारी सेकंड बैटल ऑफ पानीपत, वो हमारा आपको पता है कब हुई थी, 1556 में अकबर ने डिफीट किया हेमू को, ठीक है। अभी 1526 है, 1556 है, ये बताता है जी मेडिवल टाइम पीरियड, तो ये मेडिवल हिस्ट्री में आएगा आपका। अच्छा, फिर हम मेन पैराग्राफ पे आते हैं। Shah Alam two along with his Mir Qasim of Bengal और शाह शाह शुजा उद दौला, ठीक है। तो वो शाह आलम टू जो है यही मीर काजिम ऑफ बंगाल और शुजा उद दौला जो है अवध, ठीक है। तो हम बोलते हैं इन ये जो है हारे जाते हैं बाय the British forces, क्योंकि आपको पता है कि क्या हुआ था बेसिकली, ये जो मीर काजिम जो थे बंगाल के और शाह शुजा उद दौला, ठीक है, ये क्या करते हैं, ये ब्रिटिशर के डर के मारे जो है वो पनाह लेने के लिए भागते हैं, ठीक है। अब क्यों भागते हैं वो पीछे पूरी स्टोरी है, जब आप वो पढ़ते हो मेडिवल हिस्ट्री पढ़ते हो, ठीक है। तो अभी आप यही याद रखो, ये क्या करते हैं, ब्रिटिश आर्मी जो है इनके पीछे लगती है और ये भागते हैं और पनाह लेते हैं शाह आलम टू के पास, ठीक है। ब्रिटिश आर्मी जो है वो मारना चाहती है किसको, यही इन्हीं को मारना चाहती है, बट वो क्या होता है जब शाह आलम टू जो है यहाँ पे जो है वो यहाँ पे इसके बाद वो लेते हैं, पनाह लेते हैं, ठीक है। तो फिर यही है कि फिर इनके बीच में जो है वो बैटल होती है शाह आलम टू और इसके बीच में, ब्रिटिश फोर्सेस के बीच में। तो वो जो बैटल होती है वो किसको, या उसका नाम क्या है, बैटल ऑफ बक्सर, जो कि 1764 में हुई। फिर हम बात करते हैं शाह आलम टू जो है वो फर्स्ट मुगल एम्परर बन जाता है, ठीक है, जिसको मतलब कि पेंशन दी जाती है ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा। ईस्ट इंडिया कंपनी इसको पेंशन ग्रांट करती है, ठीक है, और इसको जो है वो साइड लाइन करती है, ठीक है। तो फिर उसका देखा हमने कि फिर यही है कि लॉर्ड क्लेक जो है वो क्या करते हैं, दिल्ली को कैप्चर कर देते हैं और इसको पेंशन में इसको भेज देते हैं, ठीक है, कि आप आराम करो आप, ठीक है, शाह आलम टू को। तो फिर हम बात करते हैं कि नेक्स्ट देखो, अब नेक्स्ट आते हैं अकबर टू आते हैं, ठीक है। अब अकबर टू के बारे में देख लेते हैं, ठीक है। तो अकबर टू की अगर हम बात करें तो हम यही बोलेंगे कि he conferred the title of the Raja on Ram Mohan Roy and send him to England to make a plea for the hike in the emperor pension. तो बेसिकली हम बोले अकबर टू की अगर हम बात करते हैं तो इसने क्या किया था, इसने राम मोहन रॉय है, ठीक है, उसको बोला था कि उसको टाइटल दे दिया था एक राजा का, ताकि राम मोहन रॉय को खुश करने के लिए, कि एक किस्म का आप बोल सकते हो इसको मस्का लगाया जा रहा था, ठीक है। तो राम मोहन रॉय जो है उसको टाइटल दे दिया राजा का, और राम मोहन रॉय को बोला गया अकबर टू के द्वारा कि तू एक काम कर, तू जा इंग्लैंड और वहाँ जाके मेरी गुहार लगा कि मेरे को जो है आ, मेरी पेंशन को जो है वो आ, मतलब कि बढ़ा दिया जाए, ठीक है, इनके एम्परर की पेंशन को बढ़ा दिया जाए अकबर टू की। तो इसलिए उसको एक टाइटल दिया ताकि उसको खुश करने के लिए, तो उसको ताकि भेजा जाए, इंग्लैंड में भेजा गया ताकि उसकी जो है प्ली की जाए ब्रिटिशर के आगे कि उसकी पेंशन वगैरह जो है वो इंक्रीज़ की जाए, तो फिर हम बात करते हैं अकबर टू जो है वाज अ ग्रेट पोइट, ठीक है। तो वही देखा हमने कि ही introduce the Hindu Muslim unity festival. तो आपको पता है अकबर जो है one of the greatest poet था अकबर टू, ठीक है। तो हम बात करें कि इन्होंने एक इंट्रोड्यूस किया था एक हिंदू मुस्लिम यूनिटी फेस्टिवल था, जिसका नाम क्या था, फूल बालों की सैर, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कि नेक्स्ट आते हैं कौन से रूलर, यही बहादुर शाह टू, 1837 से 1857 इनका टाइम पीरियड है। फिर हम बात करते हैं लास्ट हमारे मुगल रूलर रहे, रहे, ठीक है। तो फिर हम बात करते हैं कि इन्होंने पार्टिसिपेट किया था in the revolt of the 1857, ठीक है। तो आपको पता है 1857 का जो रिवोल्ट आएगा जब हम आगे पढ़ेंगे तब आपको ये नाम याद देखने को फिर से मिलेगा बहादुर शाह टू का, ठीक है। तो ये लास्ट मुगल एम्परर थे, ठीक है, इन्होंने पार्टिसिपेट किया in the revolt of the 1857। And हम बोलेंगे कि जिस पेन से आ, मतलब कि हम लिखते थे उस पेन का नाम था जफर, ठीक है। उर्दू ये उर्दू पोइट थे, ठीक है, जिस पेन से लिखते थे उस पेन का नाम क्या था, जफर। फिर हम बात करते हैं कि यही देखा मिर्ज़ा गालिब इनके कोर्ट पोइट थे। फिर वही 1857 का जब रिवोल्ट होता है, रिवोल्ट के बाद इनको जो है डिपोर्ट कर दिया जाता है, रंगून भेज दिया जाता है, ठीक है। रंगून में जब डिपोर्ट किया आधे रास्ते में ही ये मारे जाते हैं 1862 में, ठीक है। तो फिर हम बात करते हैं कि फिर उसके बाद जो है ब्रिटिशर क्या करते हैं, इसकी पूरी इंटायर फैमिली को ही मार देते हैं, ठीक है। तो इंटायर फैमिली को रिवोल्ट ऑफ 1857 में जो है मार दिया जाता है ताकि इनका वंश वगैरह जो है वो आगे ना चले, ठीक है, आगे और सक्सेसर वगैरह जो है ना आए, ताकि ब्रिटिशर जो है वो इंडिया में रूल कर सके। तो बेसिकली ये पूरा था आपका, ये यहाँ से हो गया खत्म आपका मेडिवल पूरा कंप्लीट, ठीक है, यानी कि आपका डिक्लाइन हो गया पूरे तरीके से मुगल अंपायर। अब ब्रिटिशर्स ने अपना एस्टैब्लिशमेंट जो है वो करना शुरू कर दिया, वो हम देखेंगे जब हमारा यही रीजनल किंगडम जो है उनका राइज होता है, ठीक है। तो रीजनल किंगडम्स का राइज होता है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कुछ क्रोनोलॉजी, ठीक है, जो अभी तक हमने पढ़े, ठीक है, लेटर मुगल्स पढ़े या वीक मुगल्स पढ़े। पहले हमने क्या देखा था, औरंगजेब की डेथ हुई, उसके बाद कौन आता है, बहादुर शाह वन, ठीक है। बहादुर शाह वन आया सेवनटीन हंड्रेड सेवन से सेवनटीन ट्वेल्व, ठीक है। फिर आता है जहांगीर शाह सेवनटीन ट्वेल्व से लेकर सेवनटीन थर्टीन, फिर आता है फारूक सियार सेवनटीन थर्टीन से सेवनटीन नाइनटीन, फिर आता है रफ़ी उद दराज, ठीक है, फेब से लेकर जून सेवनटीन नाइनटीन। ये बड़े शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए जो है ये रूलर बनता है, ठीक है। तो फिर उसके बाद हम बात करते हैं रफ़ी उद दौला आया जुलाई से नवंबर सेवनटीन नाइनटीन, फिर मोहम्मद शाह रंगीला आया, ठीक है। मोहम्मद शाह रंगीला जो है ये सेवनटीन नाइनटीन से सेवनटीन फोर्टी एट, ठीक है। तो फिर उसके बाद बात करते हैं कि मोहम्मद शाह रंगीला जो है ये बड़ा ही एक एंटरटेनमेंट किस्म का था, तो इसके टाइम पीरियड में तीन स्टेट जो है वो इंडिपेंडेंट हो जाती है, ठीक है, जो पहले अंडर कंट्रोल में थी सेंटर के, ठीक है, लेकिन मोहम्मद शाह रंगीला सेंटर पे जो है वो एक वीक रूलर माना गया, जिसका ये फ़ायदा उठाया तीन रीजनल स्टेट ने, अवध ने, बंगाल, हैदराबाद ने, वो रीजनल इंडिपेंडेंट हो जाती है। फिर हम बात करते हैं कि नेक्स्ट आया अहमद शाह, ठीक है, सेवनटीन फोर्टी एट से फिफ्टी फोर, फिर आलमगीर टू सेवनटीन फिफ्टी फोर से सेवनटीन फिफ्टी नाइन, फिर शाह आलम टू सेवनटीन फिफ्टी नाइन से eighteen hundred six, longest time period तक रूल किया। फिर हम बात करते हैं अकबर टू एटीन हंड्रेड सिक्स से एटीन थर्टी सेवन, फिर बहादुर शाह टू एटीन थर्टी सेवन से एटीन फिफ्टी सेवन, ठीक है। तो ये आपकी पूरी क्रोनोलॉजी जो है वो रही हमारी लेटर मुगल्स की, ठीक है। तो यहाँ से आपका कंप्लीट होता है पूरा डिक्लाइन जो भी हमने देखा मुगल्स का, ठीक है। तो आपका मैंने कवर कर दिया, पूरा डिटेल में कराया हुआ है, और ये मैं गारंटी लेता हूँ जितना मैंने आपको डिटेल में ये डिक्लाइन मुगल कराया ना, इससे बाहर से आपको कुछ नहीं आएगा। ये बहुत डिटेल में मैंने आपको कराया, आपका यूपीएससी भी दे दो, आप यूपीएससी में भी इसी में से अगर डिक्लाइन में आएगा तो यहीं से आएगा। बाकी मॉडर्न हिस्ट्री में बड़ी ही डिटेल में हम पढ़ेंगे, ठीक है। अभी आप आगे देखो, आपको पता चल ही जाएगा, ठीक है, जैसे लेक्चर्स आगे आते जाएंगे। तो बाकी ये है कि आपका यहाँ से जो है ये पूरा कंप्लीट हो जाता है decline in the Mughal empire, ठीक है। अब उसके बाद हम देखेंगे, अब इसका रीजनल किंगडम्स देखेंगे, फिर आते आते हम हमारा फिर रिवोल्ट 1857 वगैरह सारा कुछ आएगा, ठीक है, जो भी आपका मॉडर्न हिस्ट्री का, ठीक है। आगे मॉडर्न हिस्ट्री आपकी जो है वो इंटरेस्टिंग आएगी। ये थोड़ा था फैक्चुअल डेटा था, तो इसलिए थोड़ा बहुत जो है इसको मगअप करने की थोड़ी ज़रूरत है, ठीक है। बट अभी मत इसको क्रैम करो, अभी सिर्फ पढ़ो, ठीक है। बार बार पढ़ोगे तो ऑलमोस्ट याद हो ही जाता है, ठीक है। तो अभी आप जो है नेक्स्ट लेक्चर आएगा वहाँ पर हम देखते हैं, ठीक है। बाकी अगर अच्छे लगा है आपको लेक्चर तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। Thank you.